हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope you all are doing good. तो दोस्तों अभी हमारे पास रह गए हैं लगभग लगभग 25 दिन एग्ज़ाम से पहले, उससे कम ही है। और मैं थ्योरी जैसे सब्जेक्ट के लिए, जैसे Auditing एंड corporate governance जैसे सब्जेक्ट के लिए ये बोलूँगा कि 25 दिन भी नहीं रह गए हैं, आपके लिए 18-20 दिन ही रह गए हैं। सर ऐसा क्यों बोल रहे हैं आप? वो इसलिए क्योंकि आप लास्ट के दिनों में कोशिश करते हो कि आप प्रैक्टिकल सब्जेक्ट ज़्यादा पढ़ो, F M, costing, D T, direct tax, G S T, आप ये ज-, इनमें ज़्यादा समय दो। ये आपका जनरल साइकोलॉजिकल माइंड यही करता है और आप करते भी यही हो, जिसमें कोई गलत बात भी नहीं है, बिल्कुल सही है। तो सर हम इसको कैसे पढ़ें, थ्योरी सब्जेक्ट को कैसे पढ़ें, और इसमें दिक्कत क्या है? इसमें ये दिक्कत है दोस्त, मेरे पास अभी क्वेरीज काफ़ी आ रही हैं कि सर अब हमें डर लग रहा है, अभी हमने क्लास ली है, अभी खरीदी है, तो हम इसे कंप्लीट कैसे करें, या फिर सर आप बताओ हमें कैसे करना चाहिए, 15 दिनों में 20 दिनों में कैसे करना चाहिए। तो सबसे पहले सुनो, जो हो गया हो गया, आप लेट हो गए कोई बात नहीं। अब आपके पास 25 दिन, एक महीना, डेढ़ महीना जो भी पेपर का ड्यूरेशन है, इसमें अपने आप को झोंक देना है। यहाँ अब आपको ढीला नहीं रखना, ढील, ढील नहीं देनी, बिल्कुल भी, बिल्कुल भी ढीला नहीं पड़ना आपको। आपको क्लास लेनी है, आप क्लास लीजिए, आपको सेल्फ स्टडी करनी है, सेल्फ स्टडी कीजिए। हमारी कई वीडियो यूट्यूब पे भी हैं, आप वहाँ से भी काफ़ी हेल्प ले सकते हैं, वहाँ से पढ़िए। क्लास लेनी है क्लास लीजिए, लेकिन अभी से स्टार्ट कीजिए जल्दी से जल्दी और उसे ख़त्म कर दीजिए 15-20 दिनों में। सर क्या हो जाएंगी? आराम से हो जाएंगी, कोई दिक्कत नहीं आएगा। और हमने तो अपनी क्लासेस में ऐसा कर रखा है कि एक क्लास का नेक्स्ट क्लास में कंटेंट पहले 15 मिनट में या 10 मिनट में रिवाइज कराया जाता है, तो आपके साथ साथ रिवाइज भी हो, रिवीजन भी हो जाएगी। या फिर आप एक बार पूरी क्लास देख के दोबारा क्लास को खोल के हर सेकंड क्लास का स्टार्टिंग में 10-15 मिनट दोबारा देख सकते हो, आपकी डबल रिवीजन हो जाएगी। ठीक है। अब जरूरी क्यों है सर इस सब्जेक्ट को? हम तो इसमें पास हो जाते हैं, पास ही हो पाते हो इसके, लेकिन इसमें कुछ बच्चे रह भी जाते हैं, या फिर चलो जो पास हो जाते हैं उसमें भी दिक्कत ये आती है, सिर्फ पासिंग मार्क ही आ पाते हैं सर। प्रॉब्लम ये है आपका। ये देखो कितना इंपॉर्टेंट साल है ये। अब आपने जो पहले दो, दो सालों में, ढाई सालों में गलतियां की है, वो आपका रिकवर करने का टाइम आ गया है। इससे बाद, इसके बाद तो आपको टाइम मिलने वाला नहीं है, ठीक है। और ये जो लास्ट अटेम्प्ट है, लास्ट पेपर जो आपका होगा, यही आपकी ओवरऑल परसेंटेज बनाएगा या बिगाड़ेगा, करेक्ट। तो इसमें अगर आपने एक सब्जेक्ट खराब कर दिया, जिसमें आप कम ध्यान देते हो कई बार, अगर ये खराब कर दिया, इसकी वजह से आपकी ओवरऑल परसेंटेज गिर सकती है। गिर सकती क्या है, गिरती ही है। बहुत बच्चों का मैंने देखा है कि सर हमारे तो उसमें अच्छे नंबर है, हमारे उसमें अच्छे नंबर है, हम तो अकाउंटिंग हमने बहुत अच्छे से करी, हमने एस एफ एम बहुत अच्छे से किया, सॉरी हमने जी एस टी बहुत अच्छे से किया, लेकिन सर हमने ना ऑडिट का सब्जेक्ट नहीं पढ़ा था, हाँ उसमें पास हो गए हैं बस, बट सर परसेंटेज हमारी काफ़ी डाउन आ गई। क्यों कर रहे हो इतना, क्यों रिस्क ले रहे हो?
इसके बाद ग्रेजुएशन के बाद अगर आप मान लो एम कॉम करते हो, एम बी ए में कहीं एनरोल करते हो या फिर कोई और कोर्स करते हो, वहाँ पे एनरोल होने के लिए अगर आपकी परसेंटेज ना मैच कर पाई तो, या आप डायरेक्ट जॉब में भी जाते हो वहाँ पे भी तो आपको परसेंटेज पूछेगा ना, क्या जवाब दोगे आप कि हमने तो भाई पढ़ाई नहीं की थी ज़्यादा, हमने तो बस तीन सब्जेक्टों पे ध्यान दिया, दो सब्जेक्टों पे ध्यान दिया, बाकी तो हमने बस हवा में करके चले गए। तो ऐसा आपको नहीं करना। जिन बच्चों को डर लग रहा है पंद्रह दिनों में सर हो पाएगा नहीं हो पाएगा, बीस दिनों में हो पाएगा नहीं हो पाएगा, आराम से हो जाएगा। बस आपको लगातार क्लास लेके ख़त्म करना है, ठीक है। एक और दिक्कत है सब्जेक्ट में जिसके लिए आपका पढ़ना और ज़्यादा जरूरी हो जाता है। सर क्या है वो बताइए जरा। सब्जेक्ट इजी है बट थोड़ा बड़ा है, ठीक है, तेईस चैप्टर हैं, सब समझने में इजी है, अच्छा सर, लेकिन बड़ा है, ये दिक्कत है पहली। दूसरी दिक्कत इसमें क्या है जो बहुत बड़ी दिक्कत है जो बच्चों को नहीं पता होती, सर क्या है वो दिक्कत? वो दिक्कत ये है दोस्तों, कई ऐसे टॉपिक्स हैं, कई चैप्टर्स में कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो आपकी बुक में नहीं है। सर ऐसे कैसे हो सकता है, बुक में तो होने चाहिए सारी चीज़ें। बुक में छोड़ो, आपके दिल्ली यूनिवर्सिटी की बुक में नहीं है, बहुत सारे बड़े बड़े राइटर्स की बुक में नहीं है। तो सर बुक में नहीं है तो हमें नहीं पढ़ना क्या वो? नहीं, पेपर में आता है सर। जैसे जैसे आपको यहाँ पे मिलेगा, देखो मैंने मार्क भी करा हुआ है, कंपनी ऑडिट, एक पूरा का पूरा चैप्टर है। एक है टॉपिक ईडीपी, कुछ राइटर्स की बुक में ये वाला टॉपिक नहीं है, corporate governance इनिशिएटिव्स, हालांकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन एक आधा क्वेश्चन इसमें से आता है, लेकिन बुक में नहीं है। और जो पॉइंटर्स हैं और जो यहाँ पे क्या बोलते हैं चैप्टर्स हैं, इसके अंदर भी कुछ टॉपिक्स नहीं है। सर ये तो बहुत गलत बात है। देखो इसका मैं क्या कर सकता हूँ, आपको खुद भी अगर पूछना है, आप किसी सीनियर से पूछना कि कंपनी ऑडिट का पेपर में क्वेश्चन आता है, हमारे तो बुक में दे नहीं रखा, du के बुक में नहीं है, क्या करें सर, राइटर की बुक में भी नहीं है, कंपनी ऑडिट वाला राइटर की बुक में भी नहीं है किसी, अब क्या करोगे आप? और बहुत से टॉपिक्स ऐसे हैं दोस्त जो रेलिवेंट काफ़ी हैं लेकिन ना के बराबर दे रखा है या फिर बहुत घटिया तरीके से दे रखा है। बहुत से टॉपिक्स ऐसे हैं जो बहुत फालतू में दे रखे हैं, कभी पेपर में क्वेश्चन आता नहीं है और उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस भी नहीं रखता आपके लिए, लेकिन बहुत ही ज़्यादा दे रखा है। तो इन्हीं सबको मैनेज करते हुए हमारे जो नोट्स हैं, हमारे जो क्लास में जो नोट्स कराए गए हैं, उसको बनाने में भी बहुत मेहनत लगी है। हमने चार बुक्स रेफर करी हैं, हमारी क्लास के बच्चे तो जानते ही हैं, लेकिन जिनको नहीं पता मैं दोबारा बता दूं, du की बुक रेफर की है, टैक्समैन की बुक रेफर की है, टेन ईयर रेफर किया है और सीए इंटर तक की बुक रेफर की गई है आपके नोट्स बनाने के लिए एक आधी जगह।
फिर भी कुछ रह जाता है तो इंटरनेट से, गूगल से भी कंटेंट डाला गया ताकि आपको इजी लैंग्वेज में पूरा का पूरा कंटेंट दिया जाए शॉर्ट तरीके में, ना कि आपको 200, 500, 600 पेजों की कोई बुक रेफर करनी पड़े। So my point is start study irrespective of the fact कि हमारे पास भैया कम टाइम रह गया, कोई बात नहीं है, आप स्टडी तो करो, एक डेढ़ महीना आप खींच दो ना, पूरी मेहनत लगा दो, पूरी जान लगा दो, ये आपका लास्ट अटेम्प्ट है, लास्ट अटेम्प्ट है for for your whole career of graduation. इसमें जान लगा दो, जो भी कमियां आपने पहले की हैं, कोई गलतियां की हैं, कुछ कमियां रह गई, वो आप ओवरकम कर पाओ, ठीक है। और हम तो खैर क्वेरी भी सॉल्व कर ही रहे हैं अपने व्हाट्सएप के थ्रू, प्लस जो मैंने रिवीजन वाला बताया वो बहुत बेनिफिशियल होगा आपके लिए। अब कुछ बच्चे पूछेंगे सर क्लासें कैसे लें कैसे ना लें, वो मैंने आपको पहले ही बता दिया है, लेकिन बच्चे अलग से क्वेश्चन पूछते हैं इसका, तो मैं दोबारा बता देता हूँ। हमारी क्लास में क्या है, एक क्लास का नेक्स्ट क्लास में रिवीजन होता है पूरा का पूरा, तो आपको लगभग पूरा कंटेंट जो पिछले क्लास का है वो 10 से 15 मिनट में रिवाइज करा देते हैं हम। तो आपको अलग से रिवीजन वीडियो फॉलो करने की ज़रूरत भी नहीं है। आप दोबारा वीडियो पे आओगे, दोबारा स्टार्टिंग की क्लास देखोगे तो आपका उसके पहले वाली क्लास का पूरा का पूरा रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। आई होप आपको थोड़ा सा इससे मोटिवेशन मिलेगा, आप स्टडी करना स्टार्ट करोगे। फिर भी कोई डाउट आता है, कुछ आपको जानकारी चाहिए तो स्क्रीन पे नंबर दिए गए होंगे, आप वहाँ पे कॉल करके कंटेंट के बारे में या फिर क्लासेस के बारे में जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। चलिए, thank you, bye bye and best of luck for your exam guys.